कि असलाव अलेकुम तो से पहले तो अल्ला का लाख लख शुकर है कि हम एक फिक्रों को लेकर यहां बैठे हैं और यह नहमत महुत बड़ी नहमत तिस तरह बहुत सारी बाते कुरान की भी आई कुछ हमारे खांदा नहीं किस तरह तालुकाद होने चाहिए उस तरह की कुछ बाती भी यहां पर आई है लेकिन हकिकत में इसमें की काम्याबी मकसद में इंसान की रखी है लारभ बुलिज्जत में और यूसी के साथ जुरा हुआ उन्वान मुझे दिया गया है मिजाज और तो यह उन्वान इसलिए रखा गया है ताके कुछ चीजों को हम अच्छी तरह हमारी जिन्देगी में समझे जैसे मैंने बताया कि इंसान की जिन्देगी की काम्याबी मकसद में रखी है लारभ बुलिज्जत में अगर इंसान इल्म वाला है लेकिन मकसद नहीं है तो इल्म उसको नफा नहीं पहुचा सकता है अगर इंसान ताकतवर है लेकिन मकसद नहीं है तो उसका ताकती होना उसके पास जो भी संसादन है चाहे वह सारीरी रूप से ताकतवर हो या माली रूप से ताकतवर हो वह कोई उसको नफा नहीं को द्यान रखने की जरूत होती है तो यह मिजाज होता है अल्लार अपूल इज्जत ने दुनिया में जब-चब पैगंबरों को बेजा तो सबसे पहले इंसानों के मिजाद पर काम किया है लिजद और यह हमें इतनी पारी किस्व समझने हैं ताके हमारे आसपास की थोटी चीज दूनिया को भी जानते हैं शांद को भी जानते हैं चांद किता बला दूनिया से साइस के दरब से इस तरह का इल्म हमारे पास है कब है कि जब उसके पीछे हमने ध्यान दिया तब पाकि बहुत सारी दुनिया में ऐसे लोग भी है जिनके पास चांद क्या है, सूरत क्या है, दुनिया की जो चीजे क्या है, उसके बारे में कोई इल्म नहीं है लेकिन इल्म की तरफ जब हम गए, तो हमें भहुट सारी चीजों का पता चला। इसी तरह मकसद हम हासिल करेंगे इल्म से, और इल्म लेंगे जो नभी और पेगंबर मुहम्मद स.A.W. और उनसे पहले जो भी पेगंबर आए उनके माद्यम से अल्लार अपली इजत ने जो इनसानों का मकसद दिया है उसको हासिल करने के लिए उसको जानने के लिए सबसे पहले हमें उस इल्म के तरफ जाना परेगा और उसका अगर कोई पहला रास्ता है तो और पहला और आखिर रास्ता कौन है कुरान पहला और आखिर उसके बात भी कोई नहीं और उससे पहले भी कोई नहीं यानि दूसरी जो किताबे हैं उस पर हमें इमान रखने का है लेकिन हमाने लिए कुरान वाहिक दुनिया में कैसे किताब है जिसमें 1400 साल बात भी आद्वी कोई ऐसा उसमें बदलाव किया नहीं गया बाकि दुनिया में बहुत सारी किताब है जिसमें बदलाव किया गया वक्तन फवक्तन अपने मफाद के लिए लेकिन इन्सानों के मिजाद के अंदर आज इस तरह की चीज़े आ चुकी है आज हम जब बात करेंगे यहां पर मिजाद किस तरह हम तब्दिली लाए हम इस तरह के मिजाद में रहते हैं कि हम बहुत सारी चीज़े लेकिन हमारे मिजादों में तबदीली नहीं आ रहे हैं क्या नहीं आ रहे हैं तब तक आप अपने परिवार में रहते हैं अलग-अलग मिजाज होता है अगर माश्रे में है यह माश्रा है तो दूसरे माश्रे का मिजाद में मिलता नहीं है इस तरह अलग अलग माहोल में मिजाद में हम रहते हैं और इसमें भी वक्तन पोक्तन इंसान की दिन्दगी में कुछ ऐसे हाला जब इनसान अपने मिजाद जो नहीं होते हैं वह भी बाहर निकाल लेता है तो इससे जो शोची हुए जो चीज होती है उसने तो ठोस कि मुझे यह करना है यह है मेरे पास कभी-कभी इल्मा से भी इंसान गाफिल हो जाता है मिजाद जब अंदर का दबा हुआ नहीं निकालन तो मिजाद एक ऐसी चीज है जिसको कंट्रोल करने की जरूत होती है उसको और निखारने की जरूत होती है बहतर बनानी की जरूत हो जहां अगर आपके इलम और मकसद को तकलाता है तो उसको दबा दो और जहां मिजाद आपके मकसद और आपके इल्म पर रुकावत डालता है तो उसको साइट पर रखो और आपके इल्म हासिद करो मिजाद में यह पाया जाता है इसका इनलेसिस और इसका इल्म हासिद करने के बाद जानकारी के बाद चीतना भी देखते हैं वो कि मिज़ाद के उपर इंसान को आने के लिए सबसे पहले तो काम करना इल्म हासिल करना और इल्म क्या है अपने खुद की जात को कि मेरे अंदर अल्ला ने क्या दिया है मेरे आसपास मेरे परिवाल में क्या क्या चीजी है कौन का किस का मिज़ाद किस तरह का है उसको जानना उसके साथ साथ महासरे को जानना महासरे में क्या-क्या परिष्टिती है कहां मेरा मिजद उनके साथ तक्रा रहा है किसके साथ मेरा मिजद मिर रहा है यह सारी चीजों को हमें देखना बहुत बारी किसे जरूरी होता है क्युंकि यह सारी चीजे जितना हम अबजोर्ब करेंगे उतनी ही चीजें Amaral अंदर डेवलोफ होगे हम निक्षएंगे हम निक्ष़ेंगे हम किताबी इल्में हो या किसी से बाच्चूनी हो तो खाली देखने से पढ़ने से लिखने से कुछ nagyon होता है, अपनी जात पर भी सोचेना बढ़ता है, जतनी भी लोग आग बरे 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 सहाबी है, जितने भी बरे बरे अवल्या गुजरे हैं उन्होंने अपनी जाद पर सबसे ज्यादा मनोमन्थन किया और अपने अपने मिजाद को उस मिजाद पर लाए जब जो मिजाद अल्ला को पसंद है जब को इंसान अल्ला को पसंदीरा मिजाद बना लेता है तो अल्ला ताला उसको एक खास मकाम तक पहुंचा द कि उसका मकसद दुनिया के तो कुरान के साथ रजा के लिए आज दूनिया के बहुत बाते सुनते हैं समझते है कभी-कभी हमारी इच्छाय भी होती है लेकिन उस काम को लेकर हम कितने पूरा करने में हमारे बैलेंस करते हैं समय का बैलेंस अपने विचारों का बैलेंस कभी-कभी हम देखते हैं कई साथियों की यह कमजूरी है कभी कभी साथी यह कहते हैं कि समाज में ऐसा है वैसा है तो यह क्यों होता है साथी क्यों समाद को उस नजरिया से अब्ज़र करता है कि जो काम के अंदर हुआ और प्यदा करती है बहुत सारे साथियों को मैंने देखा है कि समाज तो सुनता नहीं है समाज को किसी चीज़ की परवा नहीं है यहां समाज की बात नहीं हम हमारे मिज़ाद की और हमारे मक्सद को समाज के बीच में ले जाने की बात करते हैं यहां समाज का मिज़ाद क्या है उसकी कोई काम की य या काम नहीं हो पाता है तो उस पर इसके मधाशरे में करो सोच और छोन गलती होती है अपने मुझाशर में कमी तो मुझाति। समझान और माशरे का मिज़ात के अंदर कहां से क्या चीजी इजद होती है किया कहां कहां रुक जाती है कहां समाज समाज के अंदर फिल्राव होते हैं कौन से कूजाद रॉबहते हैं समाज को बचाने के लिए हम्हारा मकषण समझाने के लिए हमें मिजाद पर आने के लिए बहुत लंबी प्रोसेश से गोज़रना परेगा। सहले इनसान को सबसे ज्यादा मैं ने जैसे कहा कि मिजाद पर आने के लिए इल्म होना जरूरी है ये ये काम दिस तोरह करना चाहए हम उस तोरह कर नहीं पाते हैं कि पाद इस तरह करना चाहिए उस तरह नहीं पाते जिस तरह इसका हग है अभि मानों हमें बूख लगी है और जो़ों से बूख लगी है से पानों के पांट चे दिन से बूख है उक ठोटा फोड़ा वरके मजबुरान खाद लेंगे लेकिन प्रड़े लेगा इतनी बरी समस्या जहां मिजाद की बात पर करो तो मानव विरोधी विरोधी लुग है तक रई लीक बरे बरे इकनोमीक के माली पुर्य दूनिया की शलतनाथ के मानिक दुनिया इंसानों के मिजद की उपर इतनी इतनी जोति-जोति बातों को मैंने करें इतनीrah भाट मिजद को इस तरह मिजद बदला जाए किस तरह इंके उपर कंट्रोल किया जाए किस तरह इनको गुलाम बनाए टेहिए चाहिए तो बढ़ का यहां तक इन लोगों ने मेरी बात समझा इंसान ने डिगड़ी तो ले लेकिन यह लोगों ने इस तरह सिस्टम बनाई है मिजाद बना दिया है कि उस इल्म से वह मानव हिद्ट में कोई काम नहीं कर सकता दूनिया के बरी बरी सक्तियां इंसानों को घुलाम बनाने के लिए म मानों को दुनिया के लालची लोगों को और दुनिया परस्त लोगों को माल से खरीद कर उनको खुशूर्शी बना कर चाहे किसी को नेता के रूप में प्रिजन कर रहे हैं किसी को अपने धार्मिक सेत्र के रूप में प्रिजन कर रहे हैं किसी को सामाधिक आजवान बना र सब्सक्राइब और मक्सद जिन्नगी इंसान की यह है कि जैसे इंसान है साइन्स वाले हमारे दौक्तर साब यहां मुझूद है इंसान पुड़ा है खुब शुरा है माशला ताकत वह लेकिन दिल धड़के का नहीं तो क्या होगा दौक्तर साथ इंसान वहीं मर जाएगा इसी रखना और मकसाइब आगे लेसक्तर काम परना यह पूरा काम जितना या बहुत फार सारी ऑगी काम करते हैं लोग सुनके नहीं हैं डिये बुलते हैं तो यह क्यूं ऐसा करते हूं उस पर शोचो इसको की तरह रहर हम हमारी बात समझा सकते हैं उस पर सोचो हमारे अन्दर अगर मिजाद में कोई गलती है तो उसमें सुधार लाओ हमारे साथियों के साथ डिबेट प्रव उसके साथ चर्चा करते करते हमें बहुत सारी चीजों को समधना परेगा हम यह काम खाली वक्ती तोरक पर चर्चा करने के लिए यह समय लुप मंघटरा निकालने के लिए नहीं है जिन लोगों ने हम यह काम किया है उसकाम को करने के बाद हम तक फोटी मोटी collective हमें पहुंची है चॉश् выпуск हमारी बढ़arm के लिए और यह काम हमारी करना वो भी बहुत सारी अच्छी तरह समझना पड़ेगा यह सारी चीजों को जितना यहां हमें खागा जाता है अगर कोई जवाबदारी दे रहेते हैं तो कम से कम दर्जे में हमारा जो मिजाजी तोर होता है कि अभी यहां से निकले तो क्या करेंगे हम लोग कर पर जाकर दूसरी चीजों लग जाएंगे चला हमारी जरूरते भी होती है परिवार की जरूरते भी होती है लेकिन मैनेजमेंट को समय का मैनेजमेंट जब तक इंसान अपने समय का बैलेंस नहीं करता है मैनेजमेंट यह तो साइंस भी गहता है औ और क्या बूलते हैं जो दुनिया के इल्म में लोग सिखाते भी है कि जब तक आप किसी चीज के पीज़ समय नहीं दोगे तो उस चीज को समझ नहीं पाऊगे जब यह इतना बड़ा मकसद जिसके उपर हमारी दुनिया और आखिरत की काम्या भी है अल्ला की रजा है और हमार बहतर बनाने के लिए हमारे मिजाद अगर इसमें टकड़ाव आता है तो वह मिजाद को तोड़ो अभी-कभी इनसान अपने दोस्तों के मिजाद के साथ इतना घुल मिल जाता है कि उसके चो अच्छे दोस्त होते हैं उसकी तो सलाय तो उसके अंदर आती है तो बूरे दोस हमारा दुनिया की चीज़ों में हम फाइदा देखते दीन की चीज़ों में सोचते ही नहीं है और यह काम ऐसा है और यह मत सोचो कि मैं परहा लिखा नहीं हूं मेरे कुछ लिखना नहीं आता है यहां अल्ला को सिफ तुमारा मकसत तुमारा दिल तुम कितना उसको हवाले कर सब्सक्राइब को नहीं देखता है कि तुम्हारा दिल देखेगा और कुरान ने भी कही जगा है दौक्तर साब कहा है तो यह सारी चीजे मिजादी और खुशुशी इसलिए उन्वान रखा गया है कि इंसान मिजाद और खुशुशी मकाम को पहुंचने के बाद अपने आपक लिए यह सारी चीजों पर ने आपको लगा देना इसका नाम मौमीन है क्या है मौमीन है एक हम कार्य करता तो बन जाएंगे किसी संस्ता से काड़कुन बन जाएंगे कि मौमीन बनना कि बहुत कटिन का वह इस पर अपने आपको बहुत लंबी सोच के साथ लगाना लिए तो उस इल्म को लोगों तक ले जाने के लिए निदरता हमें हाच़ा हमारे अंदर लानी पड़ेगी आथ क्या है कि दिन की बात भी महासर में करना बहुत निदरता होनी चाहिए क्योंकि लोग दरते हैं उसके आस्वास का महोल ऐसा है कि अपना मिजाद ऐसा बनाए इतने लोग मानते नहीं है जब कुरान और मकसद की बात है तो हम किसको पहले प्रयोति देंगे पहले मकसद को कुरान को हमारे मिजद को वहां चाया कुछ भी हो जाए हमारा मिजद साइट पर हम हमारे मकसद को पहले देंगे चाया दुनिया में कोई कितना भी हमारे मकसद और तब तक आप कुछ सकते कर सकते नहीं और खास करने की सोच तक भी आईês पहुँचundo आप बहुतिवी बहुत हैं करने की बाद कज़ब दूर रहा सकत तो उसके लिए हमें मिसा झुछूशा और अलला की कहाले जिन्डगी करने को जो यह सारा प्रयास हो रहा है जितना भी तो उसमें और अच्छी तरह सी काम करो कहां हमारी कमजूरी है हम कौन सी गलती कर रहे हमारे कौमिनिके संद्ध हम कितना वक्त दे रहे हम जो साथी यहां बैठ रहे एक मकसद के लिए एक दुश्रों की आखों में मौपत है के नहीं ह आँखों से आँखे बाते करे जब हम देखते हैं दुनिया के अंदर रहा हैं च्छाए कुरा करने चाहिए यह तो आखों मिलाकर बात करने चाहें कि समझें यह मिजाद में तब्दिली कमी है हमारे साथियों में कमीनिकेशन की कमी जमान में अगर कोई साथी कुछ ऐसा बोल जाए तो इसको अपने मिजाद पठर रखते हो इसको माप करने का मिजाद बनाओ कि समझें और इतना अपना मिजाद क्यों बनाना किसको राजी करना तो बहुत सारी चीजे अपने उपर सोची ने इसांतिस्त कुरान इसको माद दुनिया आठ पूरी दुनिया के जितने भी एकोनमिकल और दुनिया पर कभजा करने वाले लोग सिक पर केशले के कुरान वही यह कैसी किताब है तो इंसान को कम तर दर्जे से उपर आला मकाम तक पहुचाने की इसके दर यह है पूरे माद दसने लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि हम कुरान के उपर सही जंग से ना आ पाए है ना उस पर कुछ मैनत हो पाई है ना सोच पाए है जितनी भी बाते हम तक आ कोटाई हो तो अल्ला से उस काम के बात माफी भी मांगे मैंने जो बात कही अपने इल्म से अगर उसमें कुछ गल्ती हो गई हो तो मैं माफीत आता हूं और अगर कुछ खेर की बात है तो अल्ला उस खेर को हमारे सामने लाए और हक को गालिप करे यही बात के कि मैं अपनी को खितूल करें पिल्दा करना फाहिए उसे पादे खुसूसी और मिजाजी उन्हों के उपकी बाद है